लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद लगातार bihar BJP में प्रदेश अध्यक्ष को लेकर खबरें जो हैं वो सामने आ रही हैं। एक तरफ जहां सूत्रों के हवाले से लगातार इस बात को लेकर चर्चाएं तेज हो रही हैं कि क्या अब बीजेपी के bihar के प्रदेश अध्यक्ष samrat choudhary नहीं कोई और होने वाले हैं। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. Samrat Choudhary Bihar के डिप्टी सीएम बन गए हैं और samrat choudhary Bihar BJP के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। ऐसे में अब लगातार इस बात को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं कि samrat choudhary के पास सिर्फ और सिर्फ डिप्टी सीएम का ही पद रहने वाला है। अब bihar BJP के प्रदेश अध्यक्ष के तौर पे किसी और चेहरे के नाम जो है वो सामने आ रहे हैं। दरअसल लोकसभा चुनाव के बाद bihar BJP में बड़े फेरबदल की तैयारी शुरू हो गई है। पार्टी राज्य में अपने प्रदेश अध्यक्ष बदल सकती है। इसके दो कारण हैं। पहला, samrat choudhary प्रदेश अध्यक्ष के साथ राज्य के डिप्टी सीएम भी हैं। एक व्यक्ति एक पद के नियम के कारण उनका इस्तीफा तय माना जा रहा है। फरवरी में उनके इस्तीफे की चर्चाएं थी, लेकिन चुनाव के कारण फेरबदल पर जोखिम पार्टी ने नहीं उठाई है। दूसरा कारण samrat choudhary के प्रदर्शन को लेकर भी माना जा रहा है। samrat choudhary के नेतृत्व में पार्टी का लोकसभा चुनाव में 10 साल में सबसे खराब प्रदर्शन रहा है। पार्टी की सीट कम होने के साथ साथ वोट शेयर भी जो है वो खिसका है। जिस कुशवाहा वोटर को लुभाने के लिए पार्टी ने उन्हें ये जिम्मेदारी दी थी, उनमें से वो पूरी तरीके से फेल हो गए हैं। वहीं दूसरी तरफ लालू यादव की एनडीए के स्कोर वोट बैंक में सेंधमारी करने में सफल रहे हैं। यही कारण है कि चुनाव के तुरंत बाद बीजेपी का एक के बाद एक जो है वो samrat choudhary के नेतृत्व पर सवाल उठाने जाया जा रहा है। अश्विनी चौबे सरीखे नेता ने खुलकर samrat choudhary की मुखालफत करने में लगे हैं। samrat choudhary को आयातित माल बता चुके हैं। चौबे लगातार ये मांग कर रहे हैं कि अध्यक्ष का पद उसी व्यक्ति को मिलना चाहिए जो मूल रूप से संगठन का हो। इससे पहले पार्टी के पूर्व सांसद हरि मांझी भी samrat choudhary के लोकसभा के प्रदर्शन खराब होने का जिम्मेदार ठहरा चुके हैं। माना जा रहा है पार्टी के भीतर एक बड़ा धड़ा है जो samrat choudhary का संगठन जो है वो उनका विरोध कर रहा है। बीजेपी सूत्रों की माने तो bihar BJP विधानसभा का चुनाव नए प्रदेश के अध्यक्ष में नेतृत्व में लड़ने का विचार कर रही है। चुनाव अभी 1.5 साल दूर है। ऐसे में नए अध्यक्ष के पास अपनी टीम के गठन और तैयारी का पर्याप्त वक्त होगा। इसको लेकर सियासी गलियारों में कई नामों की चर्चाएं तेज हैं। इनमें सबसे ऊपर आता है संजीव चौरसिया और जनक चमार का नाम। इसके अलावा चर्चा इस बात को लेकर भी है कि samrat choudhary डिप्टी सीएम में ज्यादा दिलचस्पी प्रदेश अध्यक्ष पद को लेकर दिखा रहे हैं। हालांकि ऑन रिकॉर्ड पार्टी के कई नेता फिलहाल इस पर कुछ बोलने से जो है वो चुप नजर आ रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि एक तरफ जहां samrat choudhary bihar के डिप्टी सीएम हैं, तो वहीं दूसरी ओर bihar BJP के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। और जब से bihar में बीजेपी 2024 लोकसभा चुनाव में उनके प्रदर्शन खराब हुए, तब से samrat choudhary कहीं ना कहीं बीजेपी के कई वरिष्ठ नेताओं के निशाने पर है। कई लोगों का तो अंदर अंदर ये भी कहना है कि samrat choudhary के नेतृत्व में 2025 bihar विधानसभा चुनाव लोग नहीं लड़ना चाहते हैं। सूत्रों के हवाले से जो खबर निकल सामने आ रही है वो हम आप तक बता रहे हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।